दोस्तों दिवाली का तियोहर किसे नहीं पसंद इस तियोहर पर हर कोई अपने घर जाकर अपनों के साथ तियोहर मनाना चाहता है और दिवाली ही कि होली, रक्षा बंदन, ईद, ट्रिस्मस हम अपने परिवार के साथ ही तो बनाना चाहते हैं मगर क्या आपने कभी सोचा है कि अगर आपकी बस या ट्रेन छूट जाए तो क्या होगा? बुरा लगेगा ना? अकेले अपन फील होगा और तिवार भी अकेले ही मनाना पड़ेगा पर क्या आपने कभी सोचा है कि दिवाली पर या होली पर किसी की बस छूट जाने की वज़ा से कोई अपनी कमपनी भखड़ी कर सकता है और उसे वर्ल्ड में नंबर वन भी मना सकता है जी हाँ दस्तो ऐसा हो चुका है कभी-कभी जिन्दगी में कुछ ऐसे किसे या सिचुएशन्स होती है जिन सिचुएशन्स का सामना करते-करते हम अपनी जीवन का लक्षे ढूण लेते हैं और उन्होंने उस बस छूटनी को ना सिर्फ अपनी दुख का कारण बनाया मगर अपनी सक्सेस का रीजन बना लिया यह होता है आंट्रोपिर्णर जी हाँ हम आज बात कर रहे हैं रेड बस की सक्सेस के बारे में हम बात कर रहे हैं कि कैसे सिर्फ 5 लाक रुपे से शुरू हुई यह कंपनी आज करोडों में बिजनस कर रही है मगर वीडियो में आगे बढ़ने से पहले जरा वीडियो को लाइक कर दीजे चानल को सब्सक्राइब कर दीजे और वो जो साइड में बेल आइकन है उसे दबाना बिलकुल भी न भूले जिससे हम ऐसे ही कमाल की बिजनस से जुड़ी सकसे स्टोरीज और केस स्टेडीज आप तक बार बार ला सके दोस्तो सबसे पहले सवाल उठता है कि आखिर ब्रैंड की शुरुआत हुई कैसे यानि रेड बस की शुरुआत कैसे हुई तो साल 2005 में फैनिंद्रा जी दिवाली में अपने घर जाने के तयारी कर रहे थे वो बैंगलूरी की कमपनी में टैक्सिस इंस्टूमेंट्स में काम कर रहे थे ट्राफिक की वज़े से वो समय पर बस स्टैंड पर नहीं पहुँच सके और उनकी बस छूट गई और वो परिशान होकर अपने घर अपने कमरे में वापस लोट आए घर ना जाने के कारण वो दुखी हो गए लेकिन उस निराशा में उन्होंने खुद को मायूस नहीं किया बलकि एक नया आइडिया निकाल दिया ताकि जो उनके साथ हुआ वो किसी और के साथ ना हो उनके इस आइडिया की वज़े से देश दुनिया में लोग उन्हें जानने लगे क्या आपको सुनकर हैरानी नहीं होती कि मात्र पांच लाख रुपे और पांच सीट की बुकिंग से हुई थी इस प्राइन की शुरुआत फेनी ने उस समय महसूस किया कि लोगों के पास बस टिकेट कटाने के लिए ऐसी कोई चोईस नहीं है जो कि उनकी मदद कर सके ऐसे समय में उन्होंने एक ऐसा प्लाटफॉर्म तयार करने के बारे में सोचा कि लोगों की यात्रा और कॉंफर्टेबिलिटी का ध्यान रखा जा सके उन्होंने अपने दो दोस्तों पद्मराजू और सुधाकर पशुपुनराय के साथ अपने आइडिया को मेल करके शेर किया पर उस समय इनके पास अपने इस आइडिया को फील्ट में उतारने के लिए पैसे नहीं थे उस समय इन तीन दोस्तों ने अपनी सेविंग चुटाई और सिर्फ पांच लाग तक ही कलेक्ट कर पाई और इस सेविंग के साथ इन तीनों ने रेड बस पोटल की शुरुआत की उस समय फेनी जी के पास आफिस नहीं था करती थे तो मदद तो बिल्कुल नहीं करती थे और अब समय आ गया था 18 अगस साल 2006 का जब उन्हें पांच सीट बुक करने को मिली अब समय शुरू हुआ संगाश और महनत से थोड़ा आगे निकलने का इन पांच सीट को बेचने के लिए वह आई टी कंपनी के बाहर खड़े रहे और लंच ब्रेक के दौरान कंपनी के लोगों को रेड़ बस कार्ड बांटने लगे पांच दिन की कड़ी मेहनत के बाद उनके सारे टिकेट्स बिग गए और उनकी गाड़ी चल पड़ी दोस्तों 30 लाग की उम्मीद से मिले नहीं तीन करोड रुपे जी हां रेड़ बस का सफर अब शुरू हो चुका था फांडर्स को करीब 30 लाग रुपे की जरूरत थी और वो फंडिंग के लिए लोगों से संपर करने लगे बहुत कोशिचों के बाद साल 2007 में इनकी बात बन गई और सीड फंडिंग कंपनी इनकी कंपनी के स्ट्रक्चर को बखू भी समझा और बहुत ही समझदारी के साथ इन्होंने अपने पैसों को इन्वेस्ट किया नया ओफिस बनाया और बड़ी मेहनत और लगन से काम किया कुछ समय के बाद कई बड़े बस टूर ऑपरेटर्स के साथ पार्टनर्शिप शुरू हो के 3 करोड रुपे जो उन्हें 3 साल चलाने थे वो 1.5 साल में ही खत्म हो गए और उन्हें फिर से फंड की जरूरत पड़ी पर आब इन्वेस्टर्स नहीं मिल रहे थे काफी कोशिचों के बाद साल 2009 में आकिर कंपनी को 2.5 मिलियन डॉलर्स की बड़ी फंडिंग मिल गई इ जावा करने वाली रेडबस अब तक करोडों लोगों को सेवा दे चुकी है रेडबस आज भारत में ही नहीं बलकि सिंगपॉर, मलेशिया, इंडोनेशिया, कोलंबिया जैसे कई देशों में कंपनी सर्विस ऑपरेट कर रही है साल 2023 में अब तक रेडबस का रेवेन्यू 8.85 मिलियन डॉलर्स का हो गया है और इसके 20 मिलियन से भी ज्यादा कस्टमर्स हैं तो दोस्तो कितना बड़ा कस्टमर बेस है रेडबस अब सिफ प्रॉफिट में ही नहीं चल रही बलकि पिछले साल रेडबस ने 180 मिलियन से भी ज्यादा ट्रिप रेजिस्टर किये हैं तो दोस्तो इस तरह रेडबस ने 5 लाक रुपे से शुरुआत की और आज करोडों का बिसनस जनरेट कर रही है मैं तो यूं कहूंगी कि बस छूटी नहीं मगर नई जिन्दगी को नई बस मिल चुकी थी ये थी हमारी आज की रेडबस की सकसे स्टोरी कैसे ये ब्रांड डेवलप हुआ कैसे एक छूटी हुई बस ने इस ब्रांड को बना दिया और हमारी जिन्दगियों को भी आसान किया कैसे रेडबस भारत की सडकों पर ही नहीं विदेशों में भी अपना नाम कमा रही है ऐसा होना चाहिए बिसनस कुछ इस तरह का होना चाहिए बिसनस मॉडल तब तक के लिए खयाल रखिये मिलते हैं एक आगली वीडियो में धन्यवाद